दोस्तों, यदि आप अपनी रंगत को गोरा करने के लिए, चेहरे को खूबसूरत बनाने के लिए, चेहरे के सारे दाग धब्बों को मिटाने के लिए कोई रेमेडी ढूंढ रहे हैं, जिसके पहले बार के इस्तेमाल से ही आपको फ़र्क महसूस होना शुरू हो जाएगा। आपके चेहरे पर जितने भी पिंपल्स हैं वो आना बंद हो जाएंगे, आपका चेहरा क्लीन और क्लियर हो जाएगा, आपकी रंगत को ये एक से दो शेड लाइटर कर देगा, साथ ही आपके स्किन को टाइट बनाएगा, लटकने से बचाएगा, यानी कि एंटी एजिंग का काम करेगा ये नुस्खा। ये जो देसी नुस्खा मैं आपको बता रही हूँ दोस्तों, बड़ा ही पावरफुल है, क्योंकि इसमें बहुत ऐसी पावरफुल चीज़ों का हमने इस्तेमाल करा है जो कि एकदम नेचुरल है और आपकी स्किन के लिए मान लो वरदान से कम नहीं है।
घर पर ही अवेलेबल चीज़ों के साथ हम इस रेमेडी को बनाने वाले हैं ताकि आपको जो है ज़्यादा मेहनत ना लगे चीज़ें ढूंढने में और आपके घर पे आसानी से वो सारी चीज़ें मिल जाएँ। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से देख लेते हैं इस जादुई रेमेडी को। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करना चाहूँगी, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो Please Susbcribe कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। साथ ही साथ वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। सबसे पहली चीज़ जो मैं यहाँ पे ले रही हूँ वो है Aloevera gel की पत्ती। ये हमारा हीरो इंग्रेडिएंट है इस रेमेडी में। अगर आपके पास Aloevera gel का पौधा नहीं है घर पे तो आप ज़रूर लगाएं दोस्तों, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, बहुत औषधि है। ये हमारे बालों के लिए, स्किन के लिए, हमारे हेल्थ के लिए भी बेहद ही फ़ायदेमंद है। हम मार्केट से महंगे महंगे जेल खरीद के लाते हैं Aloevera के, तो क्यों ना छोटा सा पौधा लगाएं जो नर्सरी में मिलता है। नॉर्मल सा तीस से पैंतीस रुपये का एक छोटा सा पौधा आपको मिल जाएगा। ज़्यादा मेंटेनेंस की भी इसको ज़रूरत नहीं लगती। Aloevera में ढेर सारे मात्रा में विटामिन सी होता है, ई होता है। ये हमारे स्किन में रंगत को निखारता है, स्किन को नरिश करता है, साथ ही साथ स्किन को ग्लोइंग भी बनाता है। पुराने ज़माने से ही Aloevera का इस्तेमाल स्किन और बालों के लिए किया आता जा रहा है। कई सारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स में, हेयर केयर प्रोडक्ट्स में आपने देखा होगा कि Aloevera का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ये है ही इतना पावरफुल जो कि हमारी सारी स्किन की, बालों के रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स होती है उसे दूर कर देता है। अगर आप चाहते हैं कि रिज़ल्ट आपको हंड्रेड परसेंट मिले इस रेमेडी का, तो आप जो है यहाँ पर कोशिश करें फ्रेश Aloevera gel की पत्ती का ही इस्तेमाल करें। तो यहाँ पर आपको एक छोटी सी पत्ती लगने वाली है Aloevera gel की। आप जो है पत्ती को जब भी निकालें, काटें, तो आप उसको अच्छे से धो लीजिए, थोड़ा सा एक दो मिनट के लिए खड़ा कीजिए ताकि जितना भी येलो सब्सटेंस है वो निकल जाए, क्योंकि वो हमारे स्किन पे इचिंग भी कर देता है कई कई बार। तो आप वो येलो सब्सटेंस को निकालें, उसके बाद वापस से धो के पोंछ के फिर ही इसका इस्तेमाल कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने एक छोटी सी पत्ती Aloevera gel की उसको मिडल से, सेंटर से कट कर लिया है और ये दोनों ही पत्ती का इस्तेमाल कैसे करना है वो मैं आगे इस वीडियो में बताऊंगी, अंत में रिजल्ट भी बताऊंगी, तो अंत तक के वीडियो को ज़रूर देखिएगा बिना स्किप किए। वैसे तो आप ये भी कर सकते हैं कि Aloevera का जेल पत्ती से निकाल लीजिए, उसको ब्लेंड कर लीजिए, सारी चीज़ों को मिला करके अच्छे से ब्लेंड करके फिर आप उसको चेहरे पर अपने लगा सकते हैं। लेकिन जिनके पास बिल्कुल भी समय नहीं है उनके लिए पॉसिबल नहीं है कि ये सारी चीज़ें वो करते बैठे, ऑफिस वगैरह होता है, बहुत सारी चीज़ें हो जाती है बीच बीच में। तो आप जो है इस तरीके से झटपट वाली जो रेमेडी आज मैं बता रही हूँ ना, उसका इस्तेमाल करें। चाहे फिर आप कितने भी बिज़ी हो, कम से कम पाँच मिनट का समय आप अपने लिए इस तरीके से निकालेंगे ना, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। देखिएगा आगे मैं आपको बताऊंगी बहुत ही आसान सा तरीका। अगर आप अपने चेहरे पर से दाग धब्बों को दूर करना चाहते हैं, मुहासे पिंपल्स को दूर करना चाहते हैं और साथ ही रिंकल्स, फाइन लाइंस को दूर करना चाहते हैं, तो आज वाली झटपट वाली रेमेडी को आप करके देखिएगा। अगर आपके पास ज़्यादा समय नहीं है ना, तो आप क्या कीजिएगा, Aloevera के जेल की छोटी सी इस तरीके से पत्ती ले लीजिए और केवल इस पत्ती को ही अपने चेहरे पर लगाइए, अपने गर्दन पर लगाइए, हाथ पैरों पर लगाइए। आपको बहुत अच्छा spotless क्लियर Glowing Skin मिलेगी दोस्तों, करके देखिएगा। और इसको आप और भी ज़्यादा पावरफुल कैसे बना सकते हैं वो मैं आगे आपको बताऊंगी। आप चाहें तो इसमें शक्कर डाल के अपनी स्किन पर स्क्रब का भी काम कर सकते हैं। सारे dead skin cells, white heads, black heads जो काली परत हो जाती है हमारे चेहरे पर, स्किन पर, वो भी तेज़ी से निकल जाएगी। तो इस पत्ती के ऊपर कट के निशान लगा रही हूँ ताकि जो हम इंग्रेडिएंट्स इसके ऊपर डालने वाले हैं वो सारे अच्छी तरीके से इसमें मिक्स हो जाए और इस पत्ती का जेल ज़्यादा से ज़्यादा हमारे स्किन पर लग पाए। Aloevera gel इतना ज़्यादा सेफ़ है और ये रेमेडी इतनी ज़्यादा सेफ़ है जो मैं आपको बताने वाली हूँ दोस्तों, यकीन मानिए हर उम्र के लोग इसको कर सकते हैं। अब Aloevera gel के पत्ती के ऊपर डायरेक्ट मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच शहद यानी कि हनी। हनी में anti bacterial, anti inflammatory, anti fungal properties होती है। शहद जो है हमारे स्किन को मॉइस्चराइज रखता है, मुलायम बनाए रखता है। साथ ही साथ ही हमारे स्किन पर समय से पहले फाइन लाइंस, झुर्रियों को आने से रोकता है। मुहासों से उत्पन्न होने वाले बैक्टीरिया को ख़त्म करता है शहद। अब शहद के साथ एक और चीज़ हम इसमें मिलाने वाले हैं ताकि ये रेमेडी और भी ज़्यादा पावरफुल हो। एक छोटी चम्मच शक्कर आप इसमें ज़रूर डालें। अगर आप इस रेमेडी को अपने गर्दन पर, अपने हाथ पैरों का कालापन दूर करने के लिए कर रहे हैं तो शक्कर से आप अपने पूरे चेहरे पर, गर्दन पर, हाथ पैरों पर मसाज करें ताकि जितना भी काला परत है ना अपनी स्किन पे जमी हुई वो सारी निकल जाएगी। अब सबसे पहले तो हम स्क्रब कर लेंगे अपने चेहरे पर, उसके बाद हम पैक लगाने वाले हैं। कैसे, चलिए देखते हैं। अब दूसरी जो पत्ती यहाँ पर मैंने काट कर रखी है ना, उसके ऊपर मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच मुल्तानी मिट्टी पाउडर। मुल्तानी मिट्टी जो है हमारे स्किन पर से गंदगी को, अशुद्धियों को दूर करती है। साथ ही हमारे चेहरे पर से, हमारे स्किन पर से ब्लैक हेड, वाइट हेड्स और डेड स्किन सेल्स को रिमूव करने का काम करती है। उसके बाद जो अगली चीज़ यहाँ पे मैंने डाली है वो है एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। तो मैंने यहाँ पे जो हल्दी पाउडर लिया है वो कस्तूरी हल्दी पाउडर लिया है, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में लिया है। अगर आप किचन वाली हल्दी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो थोड़ी सी क्वांटिटी कम कीजिएगा, क्योंकि उससे क्या होगा कि आप जब स्किन पे मसाज करेंगे तो येलोइश थोड़ा सा हो जाएगा, इसलिए आप किचन वाली हल्दी का यहाँ पर इस्तेमाल ना करें। अगर करेंगे तो थोड़ा सा कम कीजिएगा। आखिरी में हमारी रेमेडी को और भी ज़्यादा पावरफुल बनाएंगे।
कॉफ़ी पाउडर मिला के। तो एक छोटा चम्मच यहाँ पर मैंने कॉफ़ी पाउडर ले लिया है, जो कि हमारे स्किन की रंगत को एक से दो शेड लाइटर करने की ताकत रखता है। अब ये जो हमारी झटपट वाली रेमेडी है बन करके हो गई है बिल्कुल तैयार। इसको लगाना कैसे है चलिए फटाफट से वो भी देख लेते हैं। इस रेमेडी को बनाना भी बहुत ही आसान है। झटपट से आपने एक पत्ती को काटा और उसके ऊपर जो भी आपको इंग्रेडिएंट्स आपके चेहरे के हिसाब से आपको सूट करता है उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। आप चाहें तो केवल Aloevera की पत्ती से भी अपने चेहरे पर इससे मसाज कर सकते हैं। आपको जो है यहाँ पर दो से तीन मिनट तक शक्कर से, शक्कर के दानों से मसाज करनी है अपने पूरे चेहरे की, गर्दन की, हाथ पैरों की, ताकि ये हमारे स्किन पर एक स्क्रब की तरह काम कर सके, सारे डेड स्किन सेल्स को रिमूव कर सके और साथ ही हमारे स्किन को ये ग्लोइंग और खूबसूरत बनाएगा। और यहाँ पर जो Aloevera gel का इस्तेमाल हमने करा है वो hundred percent pure aloe vera gel है, जिसमें किसी भी तरीके की कोई मिलावट नहीं है, कोई केमिकल नहीं है। तो इसको जो है हंड्रेड परसेंट वर्क करना ही है इस रेमेडी को, कोई उसमें दो राय नहीं है। और कोई भी ऐसी चीज़ हमने इसमें नहीं मिलाई है जो आपको, आपकी स्किन को या किसी को सूट ना करे। सारी ही नेचुरल चीज़ों का और आसानी से मिलने वाली चीज़ों का हमने यहाँ पर इस्तेमाल करा है। अगर मान लीजिए इसमें से कोई चीज़ आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, उसको स्किप करके भी आप बाकी चीज़ें मिला करके अपने चेहरे पर लगा सकते हैं। अब स्क्रब करने के बाद ना आपको वॉश नहीं करना है, उसी के ऊपर जो हमने कॉफ़ी वाला पैक मिलाया था उसको आपको इस तरीके से लगा लेना है अपने पूरे चेहरे पर और पाँच मिनट के लिए हल्के हल्के से मसाज करके दस मिनट के लिए इसे अपने चेहरे पर लगे रहने दें। उसके बाद आपको नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है। इससे हमारे जो चेहरे के डेड स्किन सेल्स हैं बहुत तेज़ी से रिमूव होंगे, पिंपल्स आने नहीं पाएंगे, फाइन लाइन्स रिंकल्स भी आने नहीं पाएंगी और यदि आपको पिगमेंटेशन या झाइयों की परेशानी है तो वो भी बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों बेस्ट रिजल्ट्स के लिए हफ्ते में एक बार इस रेमेडी को ज़रूर करें। अगर आपके पास टाइम है तो हफ्ते में दो बार कीजिएगा, बहुत अच्छी रेमेडी आपको बहुत पसंद आएगी। अब आप इस रेमेडी को 10 मिनट लगे रहने दें, उसके बाद वॉश कर लीजिए। मैं खुद फील कर पा रही हूँ कि मेरी स्किन कितनी ज़्यादा सॉफ्ट हो गई है, मुलायम हो गई है, ग्लोइंग हो गई है। अगर आप भी इससे एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो इस रेमेडी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने एक्सपीरियंसेस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।